LEARNING MANTRA के ऑनलाइन पाठशाला में आप लोगों का स्वागत है। जैसा कि आपको एक बात मालूम हो गया होगा कि TGT PGT 2020 का विज्ञापन आ चुका है। ऐसी स्थिति में संभावना इस बात की भी है कि आपका एग्ज़ाम मार्च के अंत या अप्रैल के फर्स्ट वीक में हो जाए। बहरहाल एग्ज़ाम चाहे जब भी हो, लेकिन आपको अपनी तैयारी को पुख्ता करना होगा। इसी संदर्भ में आज हम आपसे कुछ बातों को करने के लिए आए हुए हैं और इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य है कि ऐसे विद्यार्थी जो किन्हीं कारणों से किसी कोचिंग संस्थान में नहीं आ सकते या दूर दराज में ग्रामीण इलाकों में रहते हैं और TGT PGT के फॉर्म को अप्लाई करके शिक्षक बनना चाहते हैं, ये वीडियो खास करके उन विद्यार्थियों के लिए है। और ऐसे भी विद्यार्थियों के लिए हमारा ये वीडियो लाभकारी होगा जिन्होंने अब तैयारी करना शुरू कर दिया है और उनको इस बात में कंफ्यूजन है कि हम कौन सी किताब लेवें और अध्ययन किस प्रकार से करें, हमारा पाठ्यक्रम क्या है। तो ऐसे बहुत सारे सवालों का जवाब आज के इस क्लास में हम आपको देने चल रहे हैं। हमारा ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही क्लासेस स्टार्ट हो चुका है। यदि आप हमारे ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लास में एडमिशन लेने के इच्छुक हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। चलिए हम लोग बात करते हैं कि आप इस एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए आपको क्या करना चाहिए। जैसा कि आपको एक बात मालूम है कि सर्वप्रथम आपको अध्ययन सामग्री को जुटाने की आवश्यकता होती है। जिस विषय का आप अध्ययन कर रहे हैं उस संदर्भ में आपके पास अध्ययन सामग्री कौन सी किताब पढ़ें और कौन सी किताब ना पढ़ें और किस किताब में कितना पढ़ें और कितना ना पढ़ें, ये दोनों बातें जानना आपके लिए आवश्यक है। आवश्यक है कि हम इस बात को भी समझें कि प्रीवियस ईयर के सवाल आए हुए सवालों के आधार पर अपनी तैयारी को किस प्रकार से आने वाले सवालों के संदर्भ में अप्लाई करके इस बात का भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब आने वाले एग्ज़ाम में किस टाइप के सवाल आपको पूछे जाएंगे। जहाँ तक बात TGT की है, क्योंकि इसमें इंटरव्यू ख़त्म हो गया है और केवल और केवल मेरिट का निर्माण होगा रिटन एग्ज़ाम के आधार पर, ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम हो गया और उसी के आधार पर आपका मेरिट बन जाएगा। इससे एक बात तो तय है कि एग्ज़ाम के सवाल भी थोड़े कठिन हो सकते हैं और मेरिट भी ज़्यादा जाएगी। लंबे अरसे के बाद यह वैकेंसी आई हुई है और पुनः अब कब वैकेंसी का विज्ञापन होगा यह कहना मुश्किल है, इसलिए आपको अपनी तैयारी को बहुत ही सावधानी पूर्वक करने की आवश्यकता है। देखिए, सर्वप्रथम बात यहाँ पर, अगर आपका लक्ष्य है TGT 2020 का, तो सर्वप्रथम आपको देखना है पाश्चात्य विचारक, देखना है इसमें पाश्चात्य विचारक, और इसमें समझना है राजनीति शास्त्र का सिद्धांत, और राजनीति शास्त्र के सिद्धांत के साथ साथ इसमें समझने की आवश्यकता है भारत का संविधान, पाश्चात्य राजनीति विज्ञान के साथ साथ राजनीति शास्त्र का सिद्धांत और राजनीति शास्त्र के सिद्धांत के साथ साथ भारत का संविधान, ये तीन बेसिक पार्ट हैं और यही पार्ट आपको भारतीय राजनीतिक चिंतन का भी, यह पार्ट भी आपके TGT और PGT दोनों ही पाठ्यक्रम का हिस्सा है और दोनों बातों को आपको यहाँ पर पढ़ने की आवश्यकता है। अगर आपने इसको पढ़ लिया तो आपको यह बात आसानी से समझ में आ जाता है। इसलिए सर्वप्रथम अगर आप कोई कोचिंग क्लास नहीं कर रहे हैं या किन्हीं कारणों से आप प्रयागराज में नहीं रहते हैं तो आपको घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप कक्षा ग्यारह और बारह की N C E R T की किताबें आप ले लें और उसके द्वारा जो अध्ययन सामग्री दी गई है उसका आप अध्ययन करें, आपका एकदम क्लियर होगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट के साथ साथ तथ्य का भी उसमें पर्याप्त मात्रा में संयोजन है। आपको वह चीज़ें बहुत आसानी के साथ समझ में आ जाएंगी। पाश्चात्य चिंतन का अगर आपने अध्ययन किया तो इसी चिंतन के आधार पर चूँकि राजनीतिक सिद्धांत का निर्माण हुआ है, विचारकों के विचार से राजनीति शास्त्र की अवधारणाओं का विकास हुआ, इसलिए यह बात बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगी। इसका अध्ययन करने पर इसमें आपको कोई खास प्रयत्न नहीं करना पड़ेगा। अगर देखें तो इन तीन पार्टों में बीस बीस सवालों का कमोबेश रेशियो रहता है, किसी में कम या किसी में ज़्यादा भी हो सकता है। इसलिए पाश्चात्य राजनीति विज्ञान, पाश्चात्य विचारक और राजनीति शास्त्र, इसके बाद भारत का संविधान आता है। भारत का संविधान किसी न किसी रूप में हम पढ़ते रहते हैं, तो ये बात आसानी से आपको आ जाएगी। और दूसरा, कोई भी सब्जेक्ट अगर चुनाव में आप अभी भी कंफ्यूज हैं तो आपको तत्काल निर्णय लेने की आवश्यकता है कि राजनीति विज्ञान के साथ हम इतिहास रखें, भूगोल रखें या अर्थशास्त्र को रखें, जो भी रखें, लेकिन वह निर्णय तत्काल प्रभाव से आपको ले लेना चाहिए, क्योंकि अब समय नहीं है। अगर मार्च या अप्रैल में आपका एग्ज़ाम होता है तो पढ़ाई के साथ साथ अभ्यास भी आवश्यक है ना। किसी भी रूप में अगर आप कहीं पर भी आप कम प्रयास करेंगे तो ये आपके लिए खतरे की घंटी हो सकती है। देखिए, ये तो बात है TGT का। इसके साथ साथ आ, आप अगर पढ़ते हैं और तैयारी कर रहे हैं PGT का, तो इस पाठ्यक्रम के साथ PGT में लोक प्रशासन का अध्ययन करना है। लोक प्रशासन का, तुलनात्मक राजनीति विज्ञान का, तुलनात्मक राजनीति विज्ञान का अध्ययन करना है। और तीसरा है अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का भी, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का भी आपको अध्ययन करना होगा। ये तीन पार्ट इसमें और ऐड हो जाते हैं। यह पार्ट TGT का नहीं है। TGT का पाठ्यक्रम PGT की तुलना में छोटा है।
और यह पाठ्यक्रम भी PGT का है, लेकिन तीन पार्ट और भी अलग से इसमें ऐड किए गए हैं। लोक प्रशासन, तुलनात्मक और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति, आधा सवाल यहाँ से और आधा सवाल आपको यहाँ से आता है। 125 सवाल इसमें आते हैं, जबकि TGT में दो विषयों का राजनीति और भूगोल, इतिहास और अर्थशास्त्र में किन्हीं दो विषयों का आपको चयन करना, एक से तिरसठ और एक से बासठ सवाल आपको करना होता है। तो यहाँ पर यह बातें महत्वपूर्ण हैं। दूसरी बात, आपके मन में एक कन्फ्यूज़न हर समय चल रहा है कि कौन सी किताब लेवें और कौन सी किताब न लें। बहुत सारी किताबें बाज़ार में हैं और उन किताबों को लेने में हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये किताब अच्छी है या दूसरी किताब। तो उसी संदर्भ में आपको हम बतलाना चाहेंगे, अगर आप खाली TGT की तैयारी कर रहे हैं तो ओम प्रकाश गावा या ओपी गावा की किताब आप महत्वपूर्ण है, आप यही किताब इसमें ले लें। लेकिन अगर TGT के साथ आप PGT की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप इसमें जेपी सूद की चार वॉल्यूम में किताब है, उस किताब को भी इसके साथ ऐड कर लें। बट TGT के विद्यार्थियों के लिए जेपी सूद की किताब को लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, ओपी गावा की किताब पर्याप्त है। और अगर आप इसको तैयार कर लेते हैं भले भांति ना, अपने आप से भी तैयार कर लेते हैं, तो आपको कहीं और जाने की कोई आवश्यकता नहीं होगी। बहरहाल चूँकि वक्त कम है इसलिए आप बहुत तेज़ी के साथ आपको पढ़ने की आवश्यकता है। राजनीति शास्त्र के सिद्धांत के अगर बात करें, राजनीति शास्त्र के सिद्धांत के अगर बात की जाए तो राजनीति शास्त्र के सिद्धांत पर ओपी गावा की किताब है जिसका नाम है राजनीति शास्त्र की रूपरेखा। यह किताब अच्छी है, इस किताब को आप ले लें। दोनों किताबें TGT और PGT दोनों के लिए ही उपयोगी होंगी। आप इस किताब को ले सकते हैं। यह आसान भाषा में लिखा है, आपको समझ में आ जाएगा। पुखराज जैन की भी किताब इन दोनों शीर्षकों में अच्छी है ना, सामान्य समझ के लिए भी अच्छा है, लेकिन कमोबेश वर्तमान में आप उससे बाहर के भी सवाल आ रहे हैं तो वह किताब आपके लिए लाभकारी है, लेकिन सामान्य समझ तक क्योंकि सवाल उसके ऊपर का भी आ रहा है तो इसलिए वह किताब भी आप पढ़ सकते हैं। आप पढ़ने से कोई उसमें परहेज़ न करें, जो भी किताबें आपके पास हों, लेकिन एक ही किताब बार बार पढ़ें और उसी किताब के आधार पर अपना दृष्टिकोण बनाएं तो आपको और, और अधिक लाभ होगा। और राजनीति शास्त्र के सिद्धांत पर ओपी गाबा और भारतीय संविधान के संदर्भ में आप ए एम लक्ष्मीकांत की किताब आप ले लें। ए एम लक्ष्मीकांत की किताब या हमारा संविधान में सुभाष काश्यप की भी किताब आप ले सकते हैं। ये किताब दोनों ही अच्छे हैं। बी के शर्मा या जयंत पांडे की भी किताब जो लोग आर TGT के साथ PGT और नेट जे आर एफ की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए इम्पोर्टेंट होगा कि वो जयनारायण पांडे साहब का किताब को भी ले लें। देखिए, अब ये तो बात रही TGT की, और आप इसकी तैयारी को बखूबी अंजाम दें। इन किताबों के सहारे एन सी ई आर टी की किताब को अपने अध्ययन का आधार बनाएं, विषय वस्तु को समझने में आपको मदद मिलेगी। लोक प्रशासन, लोक प्रशासन में अगर आप पढ़ रहे हैं तो एक किताब अवस्थी एवं माहेश्वरी है, आज जिसमें आपको आज जिसमें आपको लोक प्रशासन का सिद्धांत एवं लोक प्रशासन का सिद्धांत एवं व्यवहार लिखा हुआ है, वह किताब ले लें। इस पर बी एल फाड़िया की भी किताब उच्चतर लोक प्रशासन की है और वो भी अच्छी किताब है। आपको जो अच्छा लगे कोई भी एक किताब ले लें, उच्चतर लोक प्रशासन के नाम से है और यह किताब भी उपयोगी है, अच्छा है, इसमें मैटर भी बढ़िया दिया है, आप इसको भी ले सकते हैं। दो में कोई भी किताब आप ले लें। आप तुलनात्मक राजनीति के संदर्भ में आपको अगर पुस्तक लेना है तो सी बी गेना या जेसी जौहरी में या जेसी जौहरी की किताब है, आप दोनों में कोई भी ले सकते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संदर्भ में इसका दो पार्ट है और अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के सिद्धांत में डॉक्टर महेंद्र कुमार की किताब है। आप अगर उसको ले लेते हैं तो आपका कोई सवाल गलत नहीं होगा। महेंद्र कुमार की किताब अच्छी है, ले लें। और इसके साथ साथ आपको इस पर एक किताब और लेना पड़ेगा और आप बी एल फाड़िया, इतनी आपको पुस्तकों को लेने की आवश्यकता है। इतनी किताबों को लेकर के आप अपना अप्रोच डेवलप करें और अप्रोच को डेवलप करके आप अपनी तैयारी को और एक मिशन के रूप में प्रारंभ कर दें तो ये चीज़ें आपकी सही हो जाएंगी। इसके साथ साथ आपके लिए सर्वाधिक आवश्यक है कि आप अभ्यास पर अधिक बल दें। कम से कम मैं तो आपको यहाँ तक कहूँगा कि कम से कम आप एक दिन में दो आप विगत वर्षों के पेपर को अवश्य ही अभ्यास में लाएं, क्योंकि तैयारी करने के लिए आए हुए सवाल आया उसी के आधार पर बनाया गया मॉडल पेपर आपके तैयारी को न केवल पुख्ता करता है बल्कि आपके अंतर्गत आत्मविश्वास को भी जगाता है। दोनों बातों के संदर्भ में ऑब्जेक्टिव सवालों के अधिक से अधिक प्रैक्टिस करना आवश्यक है। जिस पार्ट को पढ़ें उसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें और उसी प्रैक्टिस के संदर्भ में आप विषय वस्तु के आधार पर आ एक किताब हमारे द्वारा भी बनाई गई है, जिसमें इस बात का ध्यान रखा गया है कि एक तो सवाल का उत्तर कोई गलत न होने पाए, दूसरा टॉपिक वाइज वस्तुनिष्ठ सवालों के संदर्भ में किसी भी प्रकार से आप कोई सवाल छूटने ना पाए, इसका भी हमने ध्यान रखा है। तो कई चरणों से होकर गुजरने के बाद इस किताब को बनाया गया। ये किताब भी आपके अभ्यास के लिए मददगार साबित होगी। बाज़ार में यह किताब उपलब्ध है। अगर आप प्रयागराज में रहते हैं तो जायसवाल बुक शॉप कटरा में ये किताब आपको मिल जाएगी। लेकिन अगर प्रयागराज से बाहर रहते हैं तो आप किताब लेने के आप इच्छुक हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करके संपूर्ण जानकारी हासिल करके ये घर बैठे किताब भी आप मंगा सकते हैं। तो खैर, ये बातें आज की थी। कई दिनों से आप विद्यार्थियों का कमेंट आ रहा था कि सर कुछ किताबों के लिस्ट बना दें, जो दूर दराज के लोग हैं और वो TGT PGT का फॉर्म डाल रहे हैं उनके लिए। तो आज का ये क्लास आप सब के लिए विशेष रूप में था। अपने रेगुलर क्लास में हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।